अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी u.P Wali Chatpati Degi Chicken Biryani Ki Recipe, जो बहुत ही इजीली आप इसको घर पर बनाकर तैयार कर लेंगे। आपको बिलीव नहीं होगा, इतनी डिलीशियस एकदम देग स्टाइल खुशबुओं वाली ये बनकर तैयार होती है। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस डिलीशियस biryani को कैसे बनाया। तो सबसे पहले हमें इसके लिए चाहिए होगा एक के जी चिकन, क्योंकि हम ये एक के जी यानी एक किलो में बनाने वाले हैं। एक किलो का परफेक्ट मेजरमेंट है। हमने यहाँ एक किलो चिकन ले लिया, एक किलो हमने चावल ले लिया, इंडिया गेट गोल्डन राइस है जिनको हमने दो घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। अब यहाँ पर हम मसाले तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने लिए दो फूल ले लें आप जावित्री के, दो बड़ी इलायची, एक ले लें जायफल यहाँ पर टूटा हुआ है, और दस लौंग, दो दालचीनी के टुकड़े एक एक इंच के ले लें, छः हरी इलायची, दो बादियान के फूल यानी स्टार फूल, वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, हाफ टी स्पून शाही ज़ीरा, वन टीस्पून काली मिर्च। तो ये सभी मसाले चाहिए हमें। तो हमने यहाँ पर इनको कूट लेना है, मोटा मोटा सा दरदरा सा आप कूट लें। आप मिक्सी जार में भी इसको थोड़ा सा क्रश कर सकते हैं। यहाँ मैं हाथों से कर रही हूँ क्योंकि हाथों के कुटे हुए मसालों में मिक्सी के कुटे हुए मसालों में टेस्ट में फ़र्क होता है। तो यहाँ पर देखिए हमने इस तरह से इनको दरदरा कूट लिया है। अब इसमें हम और पाउडर मसाले ऐड करेंगे। वन टीस्पून पीली मिर्च, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, और यहाँ पर लेंगे हम ये चौबीस जी का दाल का मसाला। फाइव रुपीज़ का ये पैकेट आता है, आप मार्केट से, लोकल मार्केट से इजीली ले सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो हाफ टी स्पून चाट मसाला ऐड कर लीजिएगा। तो हमने इसको ऐड कर दिया है। और अब ऐड करेंगे हम इसमें वन टेबल स्पून भरकर डेसिकेटेड कोकोनट नारियल पाउडर यानी गरी का बुरादा। तो ये देखिए हमारा biryani मसाला, degi biryani मसाला बनकर रेडी हो चुका है। इससे पहले भी मैं आपके साथ बड़े की biryani इसी तरह से शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहें वो भी देख सकते हैं अगर बड़े में बनाना चाहते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिले, मिल जाएगा। तो ये देखिए हमने एक बेसिन ले लिया है दो सौ ग्राम। हम इसमें रिफाइंड ऑयल यूज़ कर लेंगे। आप अगर घी में बनाना पसंद करते हैं तो वो यूज़ कर सकते हैं। तो ऑयल को अच्छा गर्म कर लिया है। ढाई सौ ग्राम यानी टू फिफ्टी ग्राम हमने यहाँ पर प्याज ले लिए हैं, जिनको हमने बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है। इनको कर लेना है हमें गोल्डन फ्राई। तो ये देखिए हमने प्याज़ों को गोल्डन फ्राई कर लिया है। इस तरह के कलर पर आ जाएं तभी आप इनको ऑयल से बाहर निकाल लें, क्योंकि ये बाद में अपनी ही कुकिंग में पकती हैं तो और डार्क कलर हो जाता है। ये देखिए जब आप इस तरह से निकाल लेंगे तो ये नॉर्मल कलर पर अपने आ जाएंगी।
तो अब जो ऑयल बचा है हम उसको एक पैन में निकाल लेंगे, क्योंकि इसका यूज़ हम बाद में करने वाले हैं। ये मैंने आपको थोड़ा डिफरेंट तरीके से और इजी तरीके से बनाना बता रही हूँ। तो हमने यहाँ पर ले लिया एक डली, ये देखिए लहसुन ले लिया है हमने, जिसको खोल कर वॉश कर कर क्रश कर लिया है, छिलका नहीं निकालना है, इस तरह से हाथों से कूट लें। और एक टुकड़ा हमने अदरक का ले लिया, इसको भी हमने छील कर कूट लिया है। दो लेमन, दो नींबू ले लें, इनके हमने स्लाइसेस कर लिए हैं छोटे छोटे पीसेस में। छः हरी मिर्च ले ली हैं, जिनको दो दो टुकड़ों में बीच में सिलेक्ट कर कर कट कर लिया है, तो ये ऐड कर दिए। अब इसमें हमने जो biryani मसाला बनाया था वो ऐड कर दिया है। आप इस biryani मसाले को बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। तो चिकन ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने थोड़े बड़े बड़े पीसेस लिए हैं चिकन के, तो यहाँ पर वन के जी चिकन है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो चावल एक किलो हैं, यानी हमने ग्लास से नापे थे तो चार ग्लास बनते हैं एक किलो के, तो हम यहाँ पर छः ग्लास पानी ऐड कर देंगे। परफेक्ट मेजरमेंट है। वन टेबल स्पून नमक ऐड कर देना है, बाद में हम टेस्ट कर लेंगे चावल इसमें ऐड करने के बाद। अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है और हाई फ्लेम पर पका लेना है एक उबाल आने तक। तो ये देखिए चिकन में उबाल आ चुका है। इस टाइम पे आप इसमें दही और ऐड कर लें, मेरे माइंड से निकल गया। 200 ग्राम आप इसमें दही ऐड कर लीजिएगा, फेंट कर अच्छे से इसको बॉईल कर लीजिएगा। अब इसमें हम चावल ऐड कर लेंगे। दही ऐड करने के बाद आप चावल ऐड कर लें। ये देखिए इसको कर लेना है हमें मिक्स। तो हमने इसको मिक्स कर लिया। अगर आपको हमारी बड़े से रिलेटेड यानी बफेलो से रिलेटेड कोई भी रेसिपी चाहिए तो हमारे चैनल पर अपलोड है। अब इसमें हमें नमक की कमी लगी तो हमने इसमें नमक और ऐड कर दिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक इसमें यूज़ कीजिएगा जितना आप पसंद करते हैं। आप इसको कवर कर कर पकने के लिए छोड़ देंगे, तब तक हम इसका कलर तैयार कर लेते हैं। तो हमने two pinch orange food colour ले लिया है और टू टेबल स्पून पानी ले लेंगे और इसमें इसको मिक्स कर लेंगे। आप इसको दूध में भी मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए कलर को हमने साइड कर दिया है मिक्स कर कर, और biryani को हमने चेक कर लिया है, चेक कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से biryani पकने पर आ गई है। थोड़े छोटे से ये बबल्स दिखाई दे रहे हैं, बस इसी पॉइंट पर हम इसमें कलर ऐड कर देंगे। तो ये देखिए आप इस तरह से हाथों से भी कर सकते हैं और चम्मच से भी कर सकते हैं, या फिर ऐसे ही डाल दें, जैसा आपका मन करे वैसा आप कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर सारा कलर इसमें ऐड कर देना है। अगर आपको हमारी पुरानी दिल्ली की कोई भी रेसिपी चाहिए तो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कर देना है वन टीस्पून केवड़ा वाटर, और अब ऐड करेंगे हम biryani एसेंस। तो ये देखिए आपको लोकल मार्केट में इजीली ट्वेंटी रुपीज़ की ये बॉटल मिल जाएगी। तो इसमें half teaspoon biryani essence add कर देंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो मीठा अतर भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो हमने प्याज गोल्डन फ्राई कर कर रखे हुए थे वो ऐड कर देंगे ऊपर से। आप जितने चाहें इसमें गोल्डन फ्राई प्याज ऐड कर सकते हैं, जितना आपको पसंद हो या फिर कम पसंद हो तो कम भी कर सकते हैं। अब इसको हम दम लगा देंगे। तो यहाँ मैं एक एल्यूमिनियम फॉइल से कवर कर रही हूँ, आप किसी कपड़े से भी कर सकते हैं।
तो इसको एक लिड से कवर कर देंगे और 10 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर हम दम पर छोड़ देंगे। तब तक हम इसका ये देखिए दम लग चुका है, इसको साइड कर देते हैं और तड़का तैयार करते हैं। तो हमने जो ऑयल प्याज फ्राई किए थे जिस ऑयल में, वही ऑयल लिया है। ऑयल को गर्म कर लिया है हमने, छः ले लिए हरी इलायची जिसका हमने मुंह खोल लिया है, तो ये ऐड कर देंगे और इसको थोड़ा सा हम भूनने देंगे। तब तक हम biryani खोल लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं एकदम हमारी खुशबुओं वाली माशाल्लाह से biryani बनकर तैयार हुई है और ये हमारा तड़का भी रेडी हो चुका है। तो अब ये तड़का हम ऐड करेंगे biryani में, क्योंकि हमने पहले ऑयल फ्री बनाई थी, पहले biryani पकाई, उसके ऊपर हम तड़का यूज़ कर रहे हैं। तो इससे biryani बहुत ही फ्लेवरफुल और बहुत ही डिलीशियस लगेगी, एकदम इन्हेंस हो जाता है इसका टेस्ट इस तरह से तड़का लगाने से। तो बस यहाँ पर हमारी biryani रेडी हो चुकी है। तो ये देखिए यहाँ मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। तो पहले हम इसको प्याज़ों को ऊपर से एक साइड कर लेंगे और फिर इस तरह से हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से आप प्लेट से निकालें इनको तो इससे चावल नहीं टूटेंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी यमी टेस्टी सी biryani बनकर तैयार हुई है और बहुत ही झटपट इजी तरीके से मैं आपको बताया है, बिना यखनी के आप इस तरह से बना सकते हैं। तो बहुत टेस्टी लगती है। तो जल्दी से जाइए और बनाइए और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। इंशाल्लाह सभी को बहुत पसंद आएगी जब आप एक बार इसको ट्राई करेंगे, बनाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ मैं तोड़ कर दिखा रही हूँ, चिकन एकदम सॉफ्ट सा गलकर यानी टेंडर हुआ है बहुत ही अच्छी तरीके से। ये देखिए हमने यखनी नहीं बनाई थी और आप देखिए biryani भी बहुत ही डिलीशियस बनी थी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।